नमस्कार दोस्तों, अगर आपकी सिलाई मशीन मोटे कपड़े पे या फिर तीन चार लेयर के कपड़े पे आप सिलाई करते हैं तो आपकी सिलाई मशीन बार बार धागा काटने लगती है। और वहीं अगर आप पतले कपड़े पे या फिर एक दो लेयर के कपड़े पे आप सिलाई करते हैं तो आपकी सिलाई मशीन बिल्कुल सही चलती है, थोड़ा भी धागा नहीं काटती है। ये समस्या क्यों आती है, सिलाई मशीन के किस पार्ट में किस कमी के कारण से ये समस्या आती है कि आपकी सिलाई मशीन मोटे कपड़े पर धागा काटने लगती है और पतले कपड़े पर धागा नहीं काटती है। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि सिलाई मशीन के किस पार्ट में किस कमी के कारण से ये समस्या आती है, फिर उसके बाद इसको रिपेयर करना सीखेंगे। देखिए दोस्तों, जब आप सिलाई मशीन में पतला कपड़ा सिलते हैं या फिर एक या दो लेयर का कपड़ा सिलते हैं तो आपकी सिलाई मशीन की जो सुई होती है, सुई आसानी से इस कपड़े को आर पार करके नीचे चली जाती है। और वहीं उसी जगह पे अगर आप यहाँ पे Mota Kapda सिलते हैं या फिर तीन चार पाँच लेयर का कपड़ा सिलते हैं तो जो आपका कपड़ा होता है वो कपड़ा काफ़ी हार्ड हो जाता है, मोटा हो जाता है, जिसके कारण से जब हमारी सिलाई मशीन की सुई इस कपड़े को आर पार करने की कोशिश करती है तो हमारी सुई पे प्रेशर यानी दबाव बनता है, जिसके कारण से हमारी जो सुई होती है, नीडल होती है, ये नीडल डिसबैलेंस हो जाती है, इधर उधर हिलने लगती है। और हिलने के कारण से अभी मैं दिखाता हूँ, देखिए इसके अंदर दिखाता हूँ खोल के। जब तक मैं इसको खोलता हूँ दोस्तों, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हो, सब्सक्राइब भी कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए। ये लीजिए, सारा कुछ हमारा खुल गया है। अब आप यहाँ शटल पर ध्यान से देखिए, क्योंकि हमारी समस्या शटल से ही आती है। ये देखिए, जब हमारी सिलाई मशीन की सुई मोटे कपड़े को आर पार करते हुए नीचे जाती है और डिसबैलेंस होती है, ऐसे हिलती है, तो ऐसे हिलने के कारण से जब हमारी सिलाई मशीन की सुई इस शटल के, देखिए सबसे पहले शटल के इस होल में जाती है, तो होल में जाते समय अगर देखिए ऐसे हल्का सा भी डिसबैलेंस होती है तो अंदर जाते समय इस होल के साइड में कहीं टच होने लगेगी, जिसके कारण से हमारा धागा कट जाएगा। उसके बाद फिर जब हमारी सिलाई मशीन की सुई नीचे से ऊपर आएगी और हमारा शटल का ये हुक जब सुई के पास आएगा तो हमारी सुई जब डिसबैलेंस होगी तो ऐसे जाके शटल के इस हुक में टच हो जाएगी, जिसके कारण से हमारा ये शटल का हुक धागे को रगड़ के काट देगा। फिर उसके बाद जब हमारी सिलाई मशीन की सुई यहाँ पे आएगा, इस शटल के देखिए इस साइड में आएगा, तो यहाँ पर भी डिसबैलेंस होकर ऐसे टच होगा, जिसके कारण से हमारी ये शटल का ये वाला पार्ट हमारे सुई में रगड़ के जाएगा और हमारे धागे को काट देगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि मोटे कपड़े पे सिलाई करते समय सिलाई मशीन बार बार धागा किस लिए काट देती है, क्योंकि जब हमारी सिलाई मशीन की सुई मोटे कपड़े को आर पार करती है तो Mota Kapda होने के कारण से कपड़ा हार्ड हो जाता है, और हार्ड होने के कारण से जब हमारी सिलाई मशीन की सुई कपड़े को आर पार करती है तो आर पार करते समय सुई पे दबाव यानी प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण से हमारी सिलाई मशीन की सुई लचकने लगती है और लचक के इधर उधर डिसबैलेंस हो जाती है, जिसके कारण से डिसबैलेंस होने के कारण से हमारी सिलाई मशीन की सुई शटल के किसी पार्ट में किसी साइड में, जो मैंने बताया तीनों हिस्सों में टच होके धागे रगड़ा के टूटने लगता है। अगर समझ में आ गया तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। तो चलिए अब बात करते हैं कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक, कैसे रिपेयर करते हैं। इसको सही करने के लिए सबसे पहले आपको अपने सिलाई मशीन के शटल के देखिए जो नट है ना, ये इस सारे नटों को आपको हल्का हल्का ढीला कर लेना है। दो तीन चूड़ी सबको हल्का हल्का एक एक करके ढीला कर लेना है। किसी किसी सिलाई मशीन के शटल में सिर्फ दो ही नट होते हैं, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। चाहे आपके सिलाई मशीन के शटल में दो नट हो या तीन नट हो या एक नट हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको क्या करना है, देखिए आपको सिलाई मशीन के इस शटल के सारे नटों को हल्का हल्का लूज कर लेना है और लूज करने के बाद अपने सिलाई मशीन के शटल को हल्का सा उधर की तरफ कर देंगे। देखिए दिखाता हूँ आपको प्रैक्टिकल कैसे करना है। देखिए ये देखिए ऐसे हल्का हल्का करके सारे नटों को एक एक करके ढीला कर लेना है और ढीला करने के बाद सिलाई मशीन के शटल के सारे नटों को लूज करने के बाद फिर आपको अपने सिलाई मशीन के इस चक्के को ऐसे घुमाना है सही डायरेक्शन में। और घुमाते हुए आपको यहाँ शटल में देखना है, ध्यान देना है कि जब आपकी सिलाई मशीन की ये सुई, ये जब सुई नीचे शटल के नीचे से ऊपर आने लगती है, देखिए ऊपर आ रही है ना, और जो हमारे सिलाई मशीन के शटल के जो हुक है, ये हुक और ये सुई जब दोनों आमने सामने एक बराबर आते हैं, यहाँ पे आपको सिलाई मशीन के इस सुई को हल्का सा देखिए हल्का सा ऐसे प्रेस करना है और प्रेस करके देखना है कि आपकी जो सुई है ये सुई शटल के इस हुक में कहीं टच तो नहीं हो रही है। देखिए ऐसे हल्का सा प्रेस करके सुई को देखेंगे कि शटल के हुक में टच तो नहीं हो रही है, क्योंकि अगर सिलाई मशीन की ये सुई हल्का सा ऐसे प्रेस करने पे अगर सिलाई मशीन के इस शटल के हुक से टच होती है ऐसे, तो टच होने से हमारी सिलाई मशीन बार बार धागा काटने लगती है। और मान लीजिए अगर सिलाई मशीन के इस सुई और शटल के इस हुक के बीच में अगर ज़्यादा गैप होता है तो ज़्यादा गैप होने के कारण से हमारी सिलाई मशीन बोबिन का धागा ऊपर लेके नहीं आ पाती है और सिलाई करते समय सिलाई छोड़ छोड़ के भी आती है, यानी कि हमारी सिलाई मशीन टाप मारने लगती है। तो यहाँ पे आपको चेक करना है, देखना है कि आपकी सिलाई मशीन की सुई में आपके शटल का ये हुक कहीं टच तो नहीं हो रहा है। अगर टच हो रहा है तो आपको क्या करना है उसके लिए देखिए यहाँ पेचकस से या किसी चीज़ के माध्यम से आपको शटल को हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा ऐसे मार के इधर की तरफ कर लेना है। ये देखिए आपके सिलाई मशीन के सुई और शटल के हुक के बीच में यहाँ पे हल्का सा गैप होना चाहिए। और अगर आपके सिलाई मशीन के सुई और शटल के इस हुक दोनों के बीच में अगर ज़्यादा गैप है तो उसको सही करने के लिए आपको क्या करना है, देखिए शटल के इस साइड से आपको हल्का सा ऐसे इधर से ऐसे मारना है, ठीक है। ऐसे मारेंगे तो आपका शटल का हुक इधर की तरफ आएगा सुई की तरफ, ठीक है। देखिए ऐसे, ठीक है। ऐसा करने के बाद फिर आपको चेक कर लेना है, देख लेना है कि आपके सिलाई मशीन के सुई और शटल के हुक जब दोनों आमने सामने एक बार आते हैं तो दोनों आपस में टच भी नहीं होना चाहिए और इन दोनों के बीच में ज़्यादा गैप दूरी भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इस हिसाब से आपको सेट करके फिर आपने सिलाई मशीन के शटल के पहले एक नट को अच्छी तरह से टाइट कर देना है ताकि आपकी सिलाई मशीन की जो शटल है इसकी सेटिंग हिले ना, ठीक है। अच्छी तरह से टाइट कर लेना है पकड़ के। शटल के एक नट को टाइट करने के बाद फिर आपको अपने सिलाई मशीन के इस चक्के को सही डायरेक्शन में ऐसे घुमाना है और घुमाने के साथ साथ आपको यहाँ पर देखना है, यहाँ पर देखिए जब आपकी सिलाई मशीन की सुई नीचे आने लगेगी तो नीचे आते समय आपको अपने हाथ के एक उंगल से सुई को ऐसे हल्का सा ऐसे प्रेस करना है, ज़्यादा नहीं, हल्का सा प्रेस करना है। और प्रेस करने के बाद फिर आपको इसको सुई को ऐसे नीचे लेके आना है, देखिए जैसे मैं लेके जा रहा हूँ, ठीक है। और फिर आपको सबसे पहले ये देखना है कि जो आपकी सिलाई मशीन के शटल के होल है, इस होल में आपकी सुई ऐसे प्रेस करने के बाद टच तो नहीं हो रही है कहीं, ठीक है। और ध्यान रखें आप अपनी सुई को ज़्यादा नहीं प्रेस करें, हल्का सा आपको प्रेस करना है, ठीक है। और देखना है कि आपकी सुई इस शटल के इस होल के अंदर कहीं टच तो नहीं हो रही है। फिर उसके बाद जब आपकी सिलाई मशीन सुई ऊपर आने लगेगी और ऊपर आते समय जब देखिए जब आपके सिलाई मशीन शटल के हुक सुई के पास आएगा तो यहाँ पे आपको चेक करना है, देखना है कि आपका सुई इस शटल के हुक से टच तो नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे चेक करना है, देखिए यहाँ पे आपको चेक करना है, देखना है कि आपकी सिलाई मशीन की सुई ऐसे हल्का सा प्रेस करने पे आपके शटल पे यहाँ पे टच तो नहीं हो रही है, ठीक है। ये तीन जगह आपको चेक करना है कि आपकी सुई कहीं टच तो नहीं हो रही है। ऐसे आपको सुई को हल्का सा ऐसे प्रेस करके चेक करना है, ठीक है। ज़्यादा ज़्यादा नहीं प्रेस करना है, बिल्कुल हल्का सा प्रेस करके आपको फिर चेक करना है, ठीक है। अगर कहीं टच नहीं हो रही है तो फिर आपको क्या करना है कि अपने सिलाई मशीन के इस शटल के सारे नटों को एक एक करके अच्छी तरह से टाइट कर देना है। और टाइट करने के बाद फिर आपको अपने सिलाई मशीन के एक बार इस चक्के को घुमाते हुए फिर आपको यहाँ पर चेक करना है, देखना है कि आपकी सिलाई मशीन की सुई ऐसे नीचे जाते समय जाते समय कहीं शटल के इस होल के अंदर कहीं टच तो नहीं हो रही है। फिर आपको यहाँ पे देखना है जब आपकी सिलाई मशीन की सुई शटल के नीचे से ऐसे ऊपर आने लगती है और ऊपर आते समय जब आपके सिलाई मशीन के शटल का ये हुक सुई के आमने सामने जब दोनों एक बराबर आते हैं तो यहाँ पे आपको देखना है, चेक करना है कि आपकी सिलाई मशीन की सुई और ये शटल का हुक दोनों आपस में कहीं चिपक यानी टच तो नहीं हो रहे हैं या फिर इन दोनों के बीच में कहीं ज़्यादा गैप तो नहीं है, ठीक है। ये दो चीज़ चेक करना है। और तीसरा चीज़ जो मेन चीज़ चेक करना है वो ये करना है कि जो आपकी सिलाई मशीन के सुई में जो होल होता है इस होल से एक सुत ऊपर आपके सिलाई मशीन का शटल का ये हुक होना चाहिए। कब? जब आपकी सिलाई मशीन की सुई नीचे से ऊपर आ रही है और आपका शटल का ये हुक जब सुई के आमने सामने जब दोनों एक बराबर आते हैं तब। ये देखिए फोटो में आपको दिखाई दे रहा होगा। इस हिसाब से आपको चेक करना है कि आपकी सिलाई मशीन के शटल का ये हुक आपके सुई के होल से एक सुत ऊपर में है कि नहीं, ठीक है। ये सारा कुछ चेक करने के बाद जब सब कुछ ओके है तो फिर आप अपनी सिलाई मशीन के शटल के इस सारे नटों को अच्छी तरह से टाइट कर ले और टाइट करने के बाद फिर आपको एक बार अपनी सिलाई मशीन में कपड़ा सिल के देख लेना है कि आपकी सिलाई बिल्कुल सही हो रही है कि नहीं। दोस्तों ये आपको वीडियो कैसी लगी, इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला या नहीं, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और आपके मन में कोई सिलाई मशीन से रिलेटेड कोई सवाल है तो हमें कमेंट करके वो भी पूछ सकते हैं। और बाकी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो सिलाई करते हैं या सिलाई सीखते हैं, ताकि इस वीडियो से उनको भी कुछ सीखने को मिल सके। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल को इंस्टाग्राम पेज पे भी और अपने फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, अपना ख्याल रखिए।